Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मुझे मेरे कुछ यूट्यूब फ्रेंड्स का सजेशन आया था कि मैं स्टोरी के कैरेक्टर्स के नेम द अनटेम्ड सीरीज़ के ही यूज़ करूँ, ना कि वो ओरिजिनल नेम्स जैसा राइटर ने अपनी स्टोरी में मेंशन किया है। तो मैं आपकी बात को मानते हुए अपने बाकी सभी फैन फिक्शन स्टोरीज़ में वही नेम रखूँगी जो आपने सजेस्ट किया है। और गाइस प्लीज़ आप हमेशा मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स की इन्फो चेक किया कीजिए। मैं हमेशा जो बात वीडियो के स्टार्टिंग में नहीं बोल पाती हूँ वहाँ लिख देती हूँ ताकि वीडियो अननेसेसरी लंबी ना बने। आई होप कि अब आप थोड़ा तो खुश हो गए होंगे। तो चलिए आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए आगे का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि यीबो की वाइफ जान का ब्लड लेकर जान के किंगडम से बाहर आ जाती है और उसके निकलते ही जान अपनी आंखें खोलकर मुस्कुराने लगता है। वहीं यीबो की वाइफ जब अपने किंगडम पहुंचती है तो सभी अपनी रानी को देखकर हैरान होते हैं। यीबो की वाइफ फौरन यीबो के रूम की तरफ भागती है जहां यीबो बेहोश पड़ा था। डॉक्टर रानी को देखते ही पूछता है, योर हाइनस आप आप वहां से कैसे बचकर निकली? लेकिन यीबो की वाइफ ब्लड की बॉटल डॉक्टर को देते हुए कहती है कि इन सब बातों का टाइम नहीं है, मैं उस एम्फस बीना का खून ले आई हूँ, आप फौरन राजा को बचाओ। डॉक्टर एक स्माइल के साथ उस हरे रंग के खून की बॉटल देखकर खुश होकर कहता है, सच में ये तो उस एम्फस बीना का ही खून है। फिर डॉक्टर वो ब्लड यीबो को पिला देता है, जिसे पीते ही यीबो का पीला पड़ा चेहरा चमकने लगता है। डॉक्टर जैसे ही यीबो की नसें जो दिल के आसपास पहले दिख रही थी उन्हें चेक करता है तो वो अब गायब होने लगी थी। योर हाइनस, ये काम कर रहा है, मैं जाकर योर मैजिस्ट्री के लिए कुछ टॉनिक लेकर आता हूँ ताकि हमारे राजा जल्दी ठीक हो सके। डॉक्टर यीबो की वाइफ से ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं और थोड़ी ही देर में पूरे किंगडम में ये बात फैल गई थी कि राजा की पहली वाइफ एम्फस बीना का खून राजा को ठीक करने के लिए लेकर आई है। शू यांग डॉक्टर के साथ 10 मिनट के बाद यीबो के कमरे में लौटते हैं और जैसे ही वो दरवाज़ा खोलते हैं उन दोनों की ही आंखें डर से फटी की फटी रह जाती है। पूरे कमरे में रानी की शरीर के टुकड़े और खून बिखरा हुआ था और यीबो बेहोश जमीन पर। डॉक्टर फौरन भागकर जब यीबो की पल्स चेक करता है तो वही ज़मीन पर बैठ जाता है। शू यांग डॉक्टर के पास आकर उसके कंधे पर हाथ रखकर पूछता है, क्या हुआ है डॉक्टर? डॉक्टर पैनिक होते हुए कहता है, हमें अभी इसी वक्त वो एम्फस बीना चाहिए राजा को बचाने के लिए।
शू यांग ये सुनते ही खौफ से चिल्लाते हुए कहता है, क्या एम्फस पीना? शू यांग ने ऑलरेडी सुन रखा था कि वो स्नेक बहुत खतरनाक है और अभी थोड़ी ही सेकंड पहले उसने अपनी सिस्टर इन लॉ की इतनी बेरहम तरीके से मौत होते देखी थी। उसका भाई बेहोश ज़मीन पर पड़ा था और सब कुछ देखकर ऐसा लग रहा था मानो यीबो ने ही अपनी वाइफ को मारा था और ये डॉक्टर कह रहा है एम्फस भी ना चाहिए। वही दूसरी तरफ जान अपने कमरे में लेटे हुए सोच रहा था, अब तक तो वो कॉन्क्यूबाइन मर भी चुकी होगी, वो भी अपने लाइकन के हाथों। मैं उस लाइकन को कभी खुश नहीं रहने दूंगा। उसके आने से पहले मेरी लाइफ कितनी सही जा रही थी, पर उसने मेरी अच्छाई का मेरे ही खिलाफ इस्तेमाल किया। मैं तो उस लाइकन को यहाँ लाने का इंतज़ार कर रहा हूँ, वरना वो अगले तीन घंटों में मर जाएगा। उसे तो मेरा धन्यवाद करना चाहिए कि मैंने उस पर अपना कीमती जहर इस्तेमाल किया। इसकी वजह से उसे मुझे बार-बार मिलने का मौका मिलेगा और मुझे उसे मारने का। हम दोनों ही एक दूसरे से नफरत करते हैं, बस ये इतनी सीधी सी बात है कि तभी एक गार्ड आकर जान को रिपोर्ट करता है कि एक डॉक्टर एक यंग वुल्फ मैन के साथ लाइकन को यहाँ लेकर आए हैं। ये सुनकर जान उठकर बैठते हुए सोचता है, वाओ, एक और मील मेरे लिए, मेरे लिए ये कितना सोचते हैं। ये सोचते हुए जान मुस्कुराते हुए अपने लिप्स को लिक करता है। उन्हें अंदर आने दो और कहना मैं वहाँ दस मिनट में आऊँगा। ये सुनकर गार्ड वहाँ से चला जाता है। फिर फिर जान उठकर अपनी दिख रही बेबी बम को ठीक से अपने बैगी शर्ट के अंदर छुपाता है ताकि बाहर के लोग उसकी प्रेगनेंसी ना देख सके। जान खुद को आईने में देखते हुए मन ही मन कहता है, एक स्नेक होना कितनी महान बात है। मैं तो हैरान होता हूँ कि ये यूजलेस लोग मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हैं। मैं दिखने में इतना भी बुरा नहीं हूँ। ये सब लोग बेकार में ही मुझसे नफरत करते हैं, ये इनका ही लॉस है। ये कहकर जान अपने लंबे बालों में एक पोनीटेल बनाकर अपने कमरे से निकल जाता है। जान अपने सिंहासन पर बैठकर उन तीनों को स्कैन करता है जो उसके सामने थे। यीबो बेहोश स्ट्रेचर पर पड़ा था, एक मिडिल एज आदमी जो दिखने में डॉक्टर लग रहा था। आखिर में उसकी नज़र उस यंग बॉय पर जाती है जो दिखने में सत्रह या अट्ठारह का लग रहा था, जो खड़े खड़े कांपते हुए जान से नज़र बचाने की कोशिश कर रहा था।
जान एक स्मर्क करते हुए अपनी जगह से गायब होकर सीधे शू यांग के सामने आकर खड़ा हो जाता है। शू यांग घबराकर जैसे ही दो कदम पीछे हटता है, जान अपने हाथों से उसकी कमर पकड़कर अपने पास उसे खींच लेता है। जान शू यांग को करीब से देखते हुए उसकी सेंट को इनहेल करता है और कहता है, तुम बहुत अच्छा स्मेल कर रहे हो। ये सुनकर शू यांग टेंस्ड होकर कहता है, प्लीज़ एम्फसबीना, प्लीज़ प्लीज़ मुझे मत खाना, मेरे मीट का टेस्ट बहुत बुरा है। ये कहते ही शू यांग बेहोश हो जाता है और उसका सिर जान के सीने पर आकर गिरता है। इंटरेस्टिंग वुल्फ, ये कहकर जान वापस अपने सिंहासन पर पहुंचकर शू यांग को अपनी गोदी में लिटा लेता है। फिर बेहोश शू यांग के बालों को सहलाते हुए डॉक्टर से पूछता है कि वो यहाँ क्यों आए हैं और साथ में ये सोचते हुए हैरान होता है कि ये लड़का इतना क्यों डर गया। योर मैजिस्ट्री, प्लीज़ हमारे राजा को बचा लीजिए, आप जो कहोगे मैं वो करने को तैयार हूँ। डॉक्टर अपने घुटनों पर बैठते हुए जान से भीख मांगता है। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ जो मरते हुए इंसान को बचा सकूं, जान सरकास्टिकली कहता है। योर मैजिस्ट्री, आप सब जानते हो क्योंकि आपने ही राजा को ये जहर दिया है। डॉक्टर की ये बात सुनकर जान डॉक्टर को शार्पली देखते हुए कहता है, तुम मुझे इल्ज़ाम दे रहे हो, तुम्हारी इतनी हिम्मत? क्या जब इस लाइकन को जहर दिया गया क्या मैं वहां था? मुझे लगता है डॉक्टर तुम मरना चाहते हो। जान का गुस्सा देख डॉक्टर डर कर कहता है, योर मैजिस्ट्री मुझे माफ़ कर दीजिए, लेकिन एक आप ही ऐसे एम्फसबीना हैं जिसका जहर का कोई एंटीडोट नहीं है। वो एंटीडोट सिर्फ आपका खुद का ब्लड है। तुम बहुत बोल्ड हो डॉक्टर, लेकिन मैं इसे कॉम्प्लीमेंट की तरह लेता हूँ। क्या तुम जानते हो ये बेहोश क्यों है और शायद एक घंटे से भी कम समय में ये मर जाएगा। जान यीबो की तरफ देखते हुए कहता है, हमने आपका ब्लड जो हमारी स्वर्गीय रानी लाई थी वो हमारे राजा को पिलाया था। पहले तो उनकी हालत सुधरती सी लगी, लेकिन बाद में उनकी हालत पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो गई। वक्त के साथ साथ उनके दिल की धड़कन हल्की पड़ती जा रही है। मुझे समझ नहीं आया कि आपका ब्लड राजा पर काम क्यों नहीं किया। क्या आप मुझे समझा सकते हैं योर मैजिस्ट्री? डॉक्टर का कंफ्यूजन देखकर जान थोड़ी देर तक हंसता है, फिर कहता है, जवाब बहुत आसान है, क्योंकि मैंने तुम्हारी उस सो कॉल्ड रानी को अपना ब्लड ले जाने की इजाज़त नहीं दी थी। वो मेरी मर्जी के खिलाफ लेकर गई। अगर तुम मुझे मारकर भी मेरा ब्लड लोगे तो भी अपने राजा को मरने से नहीं बचा सकते।
अब उठाओ इसे, अपने इस राजा को लेकर यहाँ से दफा हो जाओ, मैं अपने दुश्मन की मदद नहीं कर सकता। ये कहकर जान अपने गोद में बेहोश लिटिल वुल्फ को लेकर वहाँ से गायब हो जाता है। शू यांग ने जब डॉक्टर की बात सुनी कि एम्फस बीना के पास जाना होगा राजा को बचाने के लिए, वो वहाँ से भागना चाहता था, लेकिन डॉक्टर ने पकड़कर कहा कि हमारे पास टाइम नहीं है और तुम राजा की फैमिली हो तो तुम्हें साथ चलना होगा। शू यांग एक लाइकन और एम्फस बीना के झगड़े में नहीं पड़ना चाहता था और वो तो सिर्फ अभी सत्रह साल का है, इतनी यंग एज में वो मर नहीं सकता, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकता था क्योंकि वो सच में यीबो का ब्लड रिलेटिव था। एम्फस बीना के किंगडम पर पहुंचते ही शू यांग का दिल इतनी तेज धड़क रहा था मानो बाहर ही आ जाएगा। लेकिन जब वो एम्फस बीना शू यांग के सामने आया तो उसे अपने भाई की कही कहानी दिमाग में घूमने लगी। वो देखता है कि सच में वो एम्फस बीना बहुत सुंदर था, लेकिन उसकी शार्प आईज, एक्सप्रेशनलेस फेस जिस पर कोई स्माइल नहीं थी, उसे बहुत डेंजरस बना रहे थे। और जैसे ही उस एम्फस बीना ने शू यांग को पकड़कर ये कहा कि वो बहुत अच्छा स्मेल कर रहा है, शू यांग को यकीन हो गया था कि वो एम्फस बीना उसे आज पक्का खा जाएगा और डर से वो वहीं बेहोश हो गया। ये सोचकर कि वो एम्फस बीना उसे बेहोशी में ही खाए तो ज़्यादा सही होगा, वो कितना डरावना है कि तभी शू यांग अपनी बेहोशी से उठ जाता है और खुद को बेड पर पाता है। उसकी बॉडी चादर से ढकी हुई थी। बेहोशी में वो ये सब सोच रहा था जो उसके साथ अब तक हुआ था। तो क्या अब वो मर चुका है? शू यांग अपनी बॉडी को टच करते हुए सोचता है, अगर मैं सच में मर चुका हूँ तो मैं पक्का स्वर्ग में हूँ। तुम अभी मरे नहीं हो लिटिल वुल्फ, तुम मेरे बेड पर हो। सेम वही आवाज़ जो शू यांग ने पहले सुनी थी उसे सुनाई देती है, जिसकी वजह से वो चिल्लाते हुए उठकर बैठ जाता है और अपने पास एम्फस बीना को आंखें बंद करके लेटा हुआ पाता है। मुझे शोर से नफरत है, मैं तुम्हें मार दूंगा अगर तुमने अपना मुंह बंद नहीं किया तो। जान के ऐसा कहते ही शू यांग अपने दोनों हाथों से अपना मुंह बंद कर लेता है और उसकी पूरी बॉडी डर से कांप रही थी। जान की आंखें अभी भी बंद थी। शू यांग चारों तरफ देखता है। वो वहां से भागना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र अपने सामने लेटे एम्फस बीना पर पड़ती है तो सोचता है कि यहाँ से भागने के लिए मुझे इसके ऊपर से जाना पड़ेगा और अगर मैं गलती नहीं कर रहा तो ये मुझे प्रेग्नेंट लग रहा है। शायद इसने किसी अच्छे इंसान से शादी कर ली है, ये तो बहुत अच्छी बात है। ये सोचते हुए अनजाने में ही शू यांग जान के बेबी बम को छूता है।
तो उसे कुछ हिलता हुआ सा महसूस होता है कि तभी फौरन जान अपनी आंखें खोलता है। उसकी आंखें लाल हो जाती है और वो शू यांग का गला पकड़ लेता है। इससे शू यांग की सांसें डर से अटक जाती है। तुमने मुझे छूने की हिम्मत कैसे की? क्या तुम मरना चाहते हो? जान ग्रॉल करते हुए कहता है। शू यांग डर से भरी आंखों के साथ ना में सिर हिलाते हुए कहता है, मुझे माफ़ कर दो, मेरा इरादा आपको छूने का नहीं था, मुझसे गलती हो गई, ऐसा दोबारा नहीं होगा। शू यांग को डर से भीख मांगता देख जान अपनी पकड़ शू यांग पर हल्की कर देता है, लेकिन उसकी तीखी नज़र शू यांग को नहीं छोड़ती। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, लेकिन मुझे उन लोगों से नफरत है जो अपनी हद पार करते हैं। मैं प्रेग्नेंट हूँ, पर यह बात हम दोनों के ही बीच में रहनी चाहिए। अगर इस बारे में एक भी शब्द तुम्हारे मुंह से निकला, मैं तुम्हें मार दूंगा, समझे लिटिल वुल्फ? ये कहते हुए जान बेड से उठकर कहता है, अब चलो, मुझे तुम्हारे उस बेवकूफ़ राजा को भी तो बचाना है। ये उसके मरने का अभी सही समय नहीं है। ये कहकर जान कमरे से बाहर निकल जाता है। शू यांग जान को उसे छोड़ने के लिए थैंक्स कहकर उसको फॉलो करने लगता है। दोनों एक कमरे में पहुंचते हैं जहां यीबो लेटा हुआ था। जान डॉक्टर को बाहर जाने को कहता है, जिसे सुनकर डॉक्टर फौरन वहां से बाहर चला जाता है। जब शू यांग जाने लगता है तो जान उसे वहीं रुकने को कहता है। जान यीबो के पास बैठकर उसे एक डिस्गस्ट नज़र से देखता है, फिर अपने पंजे से अपनी एक उंगली पर कट लगाकर एक बूंद खून यीबो के मुंह में डालता है और कहता है, एक बूंद ही तुम्हारी जान बचाने के लिए काफ़ी है, लेकिन मैं तुम्हें पूरी तरह से कभी ठीक नहीं करूँगा, कभी भी नहीं। फिर जैसे ही जान यीबो की शर्ट खोलकर उसे चेक करने वाला होता ही है, यीबो उसका हाथ पकड़कर उसे पूरे फोर्स से धक्का मार देता है, जिसकी वजह से जान ज़मीन पर जाकर गिरता है। शू यांग ये देख पाया था कि गिरते ही जान ने अपने स्टमक को पकड़ लिया था और दर्द से कराया था। मेरे शरीर को अपने इन गंदे हाथों से छूने का सोचना भी मत, और आज मैं तुम्हें मार दूंगा, यीबो चिल्लाते हुए जान की तरफ बढ़ने लगता है। कम ऑन, मार दो मुझे, मैं तुमसे नहीं डरता, तुम्हें क्या लगता है मैं डर जाऊंगा? जान एक स्मर्क के साथ कहता है कि तभी शू यांग खुद को दोनों के बीच खड़ा हुआ पाता है, जहां जान अभी भी जमीन पर था। तुम क्या कर रहे हो? यीबो गुस्से में शू यांग पर चिल्लाते हुए पूछता है। तुम उसे मार नहीं सकते।
तुम एक बार उसे धोखा दे चुके हो और उसने अभी तुम्हारी जान बचाई है। तुम इतने निर्दयी नहीं हो सकते। मैं तुम्हें उसे मारने नहीं दूंगा, जबकि वो अभी प्रेग्नेंट है। शू यांग अपने बड़े भाई पर चिल्लाते हुए कहता है, जिसे सुनकर यीबो शू यांग को डिसबिलीफ के साथ देखते हुए कहता है, क्या प्रेग्नेंट? झान जो अभी भी ज़मीन पर था वहाँ से उठता है और उसकी आंखें लाल हो जाती है। वो शू यांग को शार्पली देखता है क्योंकि उसने शू यांग से उसकी प्रेगनेंसी की बात छुपाने को कही थी। यू यूजलेस वुल्फ, मैं तुम्हें बाद में देख लूँगा। झान चिल्लाकर ये कहते हुए शू यांग को दोनों के बीच में से धक्का मारकर हटा देता है। ये वो जैसे ही अपने भाई को ज़मीन पर गिरते हुए देखता है, झान को रफली दीवार पर पुश करके झान के दोनों हाथों को झान के सिर के ऊपर कसकर पकड़ लेता है। तुमने किसके साथ अपनी रात बिताई प्रेग्नेंट होने के लिए? यीबो झान से पूछता है, जो गुस्से से ग्रॉलिंग करते हुए खुद को यीबो से छुड़ाने की कोशिश कर रहा था कि तभी यीबो की बात सुनकर झान एक स्मर्क के साथ शार्पली यीबो की तरफ देखते हुए कहता है, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं, मैं जिसके साथ चाहूँ रात बिता सकता हूँ। अब छोड़ो मुझे, इससे पहले कि यहाँ का माहौल और ख़राब हो जाए। झान की आवाज़ में यीबो के लिए नफरत साफ दिख रही थी। ये सुनकर ज़मीन पर पड़ा शू यांग कांप उठता है। तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि किसी और आदमी को तुमने खुद को प्रेग्नेंट करने का मौका दिया? क्या तुम में बिल्कुल भी शर्म नहीं है? मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ, तुम्हारे लिए यही अच्छा होगा कि तुम उस इंसान का नाम बताओ जिसने तुम्हें प्रेग्नेंट किया है। ये कहते हुए यीबो की पकड़ झान की कलाई पर और ज़्यादा कस जाती है, जिससे झान को दर्द महसूस होता है। झान ऑलरेडी यीबो की बेशर्मी से थक चुका था, इसलिए वो चिल्लाकर कहता है, मुझे जाने दो, मुझसे सवाल करने का तुम्हारा कोई हक नहीं है। मुझे सवाल पूछने का पूरा हक है, या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ जोर ज़बरदस्ती करूं? यीबो पूछता है कि तभी उसके चार फैंग्स निकल आते हैं, जिसे देख जान की आंखें बड़ी हो जाती है और वो अलर्ट होते हुए यीबो को पैर से किक करने की कोशिश करता है, जिसे यीबो अपने पैरों के बीच पकड़कर रोक लेता है। मैं तुमसे नहीं डरता, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी इन झूठी धमकी? झान ने कहना शुरू ही किया था कि वो दर्द में चिल्ला पड़ता है। शू यांग भी अपनी जगह से उठकर फौरन अपने भाई को रोकने आने ही वाला था कि अब वो लेट हो चुका था। यीबो ने अपने फैंग्स झान के नेक पर गड़ाकर उसे मार्क कर दिया था।
जान किसी तरह यीबो को खुद से धक्का मारकर दूर करता है और गुस्से में ग्रॉल करते हुए पूछता है, क्या किया तुमने ये मेरे साथ? जान खुद को समझा नहीं पा रहा था कि यीबो उसके साथ क्या कर चुका था। यीबो एक विनिंग स्माइल के साथ स्मर्क करते हुए कहता है, तुम्हें तुम्हारी जगह बताई है, अब तुम किसी के साथ भी आवारागर्दी नहीं कर पाओगे। ये कहते हुए यीबो स्माइल करता है। जान फौरन यीबो का कॉलर पकड़ कर कहता है, तुम्हें पता है ना लाइकन कि मैं तुमसे कितनी नफरत करता हूँ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे साथ ऐसा करने की? चलो कम ऑन, मिटाओ इसे, इस मार्क को, मुझे ये नहीं चाहिए। जान नॉन स्टॉप यीबो को दीवार पर हिट करते हुए चिल्लाए जा रहा था, मैं ऐसा नहीं करूँगा, तुम्हें तकलीफ में देखना ही मेरी खुशी है। मैं तो ऑलमोस्ट भूल ही गया था कि मैं भी तुमसे नफरत करता हूँ और मैंने तुम्हें नहीं कहा था मुझे बचाने के लिए। यीबो के ऐसा कहते ही जान को अपने सीने में दर्द महसूस होता है। वो फौरन शू यांग की तरफ देखता है और उसे पकड़ते हुए कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरी प्रेगनेंसी की बात मत करना, पर तुमने सब कह दिया, अब मैं तुम्हें मार दूंगा। और इससे पहले कि यीबो कुछ कर पाता, जान शू यांग के साथ वहां से गायब हो जाता है। तुम आज जीत गए, तुमने मुझे मार्क किया, मैं बेशक अब कुछ नहीं कर सकता, पर मत भूलना कि मैंने तुम्हें जहर दिया हुआ है। मैं तुम्हें नहीं मार सकता, लेकिन कोई है जो तुम्हें ज़रूर मारेगा। तुम बस इंतज़ार करो लाइकन। जान गायब होने से पहले यीबो के साथ माइंड लिंक करके कहता है। कोई नहीं जानता था कि जान शू यांग के साथ कहाँ गायब हो चुका था। तो गाइज, आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये पार्ट भी पसंद आया होगा। आपके कमेंट्स का मैं इंतज़ार करूँगी। तो अगर आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जल्द मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए बाय।